आज ही Doubtnut App डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, Physics और Biology डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
Spiral sheet of mitochondria in sperm called. पूछा गया है कि sperm में जो spiral sheet of mitochondria पाए जाते हैं, यानी अगर हम लोग sperm के मिडिल पीस को देखें तो वहाँ पे क्या होता है कि mitochondria जो है वो ऐसे रिंग लाइक स्ट्रक्चर में पाए जाते हैं। और पूछा गया कि इस स्ट्रक्चर को यानी मिडिल पीस को हम लोग किस नाम से जानते हैं। तो basically middle piece of sperm को हम लोग जिस नाम से जानते हैं वो होता है हमारा नेबरकेन शीट। और नेबरकेन शीट इसे इसीलिए बोला जाता है क्योंकि इस पार्ट में mitochondria रहने की वजह से जो फर्टिलाइजेशन का पूरा काम होता है उसका एनर्जी भी यानी एटीपी भी प्रोड्यूस होता है फ्रॉम द mitochondria. और इसीलिए इस पूरे शीट को बोला जाता है नेबरकेन शीट, जो कि अराउंड द मिडिल पीस पाया जाता है। तो इसी हिसाब से अगर हम लोग लिखें या फिर देखें तो करेक्ट आंसर जो है वो जाएगा सेकंड ऑप्शन, जहाँ पे नेबरकेन शीट बोला गया है। बाकी ऑप्शंस भी अगर हम लोग देखते हैं तो फर्स्ट है मैनचेट शीट, और मैनचेट शीट जो है ये कहाँ पाया जाता है, तो ये बेसिकली होता है कॉलर शीट। और कॉलर शीट में क्या होता है कि head of the sperm protection पाया जाता है, यानी हेड ऑफ द sperm के आसपास ये शीट होता है और जिससे कि ये प्रोटेक्शन देता है जो एंजाइम्स हेड ऑफ द sperm में पाए जाते हैं। नेक्स्ट है जो परफोरेटोरियम बोला गया है, और परफोरेटोरियम जो है इसका अगर बात करें तो यहाँ पे क्या होता है कि न्यूक्लियस के पास या फिर बाहर ये जगह पाया जाता है जहाँ पे साइटोसॉल यानी साइटोप्लाज्म जो है वो पाया जाता है या फिर स्टोर्ड रहते हैं और ये प्रोटेक्ट करते हैं न्यूक्लियस को। वहीं पे अगर लास्ट ऑप्शन का बात करें जहाँ पे गैलिया कैपिटिस का बात किया गया है तो ये ऐसे जगह होते हैं जो कि एक्रोजोम यानी जो फ्रंट या फिर हेड पार्ट होता है उसको कवरिंग प्रोवाइड करते हैं, यानी ये भी वन काइंड ऑफ प्रोटेक्शन को स्टिग्मा या फिर स्टिमुलेट करते हैं। तो इसीलिए हमारा करेक्ट ऑप्शन जो है वो इन चारों में से हो जाएगा नेबरकन शीट, जो कि सेकंड ऑप्शन है और उसी को हम लोग टिक कर लेंगे।
Class 6 से 12 से लेके NEET, IIT, JEE, mains और एडवांस के लेवल तक 10 मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut App या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स 8400400400 पर।